आज मैं लेकर आई हूँ साउथ की सबसे स्पेशल रेसिपी यानी कि मेदू बड़े की रेसिपी, यानी कि सांभर बड़े की रेसिपी। और इसे बनाने की एकदम न्यू ट्रिक शेयर करूँगी जिससे आपके बड़े और सांभर एकदम परफेक्ट बनेंगे। एकदम साउथ वाला फ्लेवर हमारी मेदू वड़े में आने वाली है। साथ ही वो सारी टिप्स भी बताऊँगी जिससे आपकी सांभर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होंगे और आप ढेर सारे बड़े मिनटों में बनाकर तैयार कर लेंगे। एकदम रुई की तरह या फिर आप कह सकते हैं एकदम बादल की तरह हल्के बड़े बन करके तैयार होंगे। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, तभी आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आजकल लोग क्या करते हैं ना कि वीडियो को देखते नहीं है, लाइक कर देते हैं, कमेंट कर देते हैं, तो ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा क्योंकि हमारी मेहनत पे पानी फिर जाता है। तो एक वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड्स मेहनत लगती है। तो यदि आज की हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हाँ फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा, तभी आपको रेसिपी समझ में आएगी। तो यहाँ पे मेदू बड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सफ़ेद वाली उड़द की दाल ली है। ये साबुत उड़द की दाल है, इसे मैंने अच्छे से तीन से चार बार धो लिया था। इसमें जो भी एक्स्ट्रा पाउडर वगैरह होता है तो इसे धोने से वो डस्ट निकल जाती है। उसके बाद तीन घंटे तक मैंने इसे भिगो करके रख दिया था। तो ये देखिए तीन घंटे बाद ना हमारी दाल बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे फूल चुकी है। जब मैं इसे हाथों से दबा रही हूँ तो ये बहुत ही आसानी से टूट रही है, यानी कि दाल हमारी एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि इसकी पानी को मैंने निकाल दिया है और एक ग्राइंडिंग जार में आधा दाल को मैं डाल रही हूँ। एक ही बार में पूरी दाल नहीं पिस पाएगी तो मैं यहाँ पे आधे आधे करके दाल को पीसूँगी। अब मैं ऊपर से डाल रही हूँ एक चम्मच ठंडा पानी। तो ठंडा पानी डाल करके दाल को जब आप पीसेंगे ना तो दाल बहुत ही बढ़िया से पिस जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ पे आप दाल को पीसते समय ठंडे पानी का ही यूज़ कीजिएगा और हाँ पानी बहुत ज़्यादा यूज़ मत कीजिएगा, बस एक से दो चम्मच ही मैंने पानी डाला है और इसकी कंसिस्टेंसी बस इसी तरीके से रहनी चाहिए। तो अब मैं पिसे हुए दाल को एक बड़े से बर्तन में निकाल करके अलग से रख लेती हूँ और बाकी के बचे हुए दाल को भी मैं इसी तरीके से एक से दो चम्मच ठंडा पानी डालकर पीस ले रही हूँ। तो आप याद रखिए जब भी आप कोई भी बड़े वगैरह बनाए ना तो इसे पीसते समय आप एक से दो चम्मच ठंडे पानी का यूज़ कीजिएगा तो आपकी जो बड़े हैं ना बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार होंगे। ये सबसे पहली टिप्स है कोई भी बड़े बनाने की। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे सारी दाल को पीस ले रही हूँ और यहाँ पे मैंने दाल को एक बड़े बर्तन में निकाला है। तो आगे वीडियो में मैं बताऊंगी कि इसे मैं बड़े बर्तन में क्यों निकाल रही हूँ। तो यहाँ पे दाल जो मैंने पीसा है ना एकदम स्मूथ सा हमें पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा ही इसे रखना है। और अब हम क्या करेंगे ना इसे अच्छा से हम फेंटेंगे। तो इसे हमें लगातार एक ही सार में इसे फेंटना है, ऐसा नहीं कि कभी इधर से या कभी इधर से, बस एक ही सार में हमें इसे लगातार चार से पाँच मिनट तक अच्छे से फेंटना है। फेंटने से क्या होगी ना कि ये जो हमारी दाल है एकदम फ्लफी हो जाएगी, एकदम लाइट हो जाएगी और इसके जो बड़े बनेंगे ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे, एकदम रुई के जैसे सॉफ्ट बनेंगे या फिर आप कह सकते हैं एकदम बादल के जैसे हल्के बन करके तैयार होंगे। तो बस एक ही सार में ये देखिए मैं इसे फेंट रही हूँ। इसे फेंटने में ना थोड़ी सी हाथों में दर्द तो हो जाती है, बट उसके बाद जो मज़ा आता है ना खाने में, आप जब खाओगे तभी बता पाओगे। तो इस तरीके से मैंने इसे पाँच से छः मिनट तक अच्छे से फेंट लिया है। तो इसे फेंटने के बाद ना मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊँगी कि इसे कैसे चेक करेंगे। तो ये देखिए अभी फेंटते फेंटते ना इसकी क्वांटिटी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और ये काफ़ी फ्लफी हो चुकी है। तो अभी मैं यहाँ पे अपने हाथों को पहले अच्छे से वॉश कर लेती हूँ और एक कटोरी में मैंने यहाँ पे पानी ले लिया है। और क्या करेंगे ना कि इसकी एक छोटी सी बॉल्स उठा करके पानी में डाल करके देखेंगे। तो ये देखिए जैसे ही मैंने इसमें डाला तो ये पानी के ऊपर तैरने लगी है, यानी कि जो हमारा दाल का जो बैटर है ना एकदम परफेक्ट है बड़े बनने के लिए। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच साबुत जीरा और साथ ही में डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच ग्रेटेड अदरक। यदि आप मिर्च स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, बट डालिएगा, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। साथ ही में मैं यहाँ पे डालूँगी एक पिंच हींग। तो हींग यहाँ पे मैं इस तरीके से मसल करके डाल रही हूँ और साथ ही में डालूँगी आधा चम्मच नमक। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारे बड़े बनने के लिए हमारा ये बैटर अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अभी मैं इसे साइड पे रखती हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे सांभर बना लेती हूँ। तो सांभर मैं यहाँ पे इंस्टेंट बना रही हूँ। तो मैं यहाँ पे कुकर में दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल ले रही हूँ। आप कोई भी ऑयल यहाँ पे ले सकते हैं। तो ऑयल को थोड़ी सी गर्म होने देंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा और एक चम्मच डालेंगे भरकर राई। साथ ही डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च और सारी चीज़ें चटकने के बाद यहाँ पे डालेंगे पाँच से छः मेथी के दाने, कढ़ी के पत्ते और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच ग्रेटेड अदरक। और साथ ही में यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज इस तरीके से लंबे स्लाइसेस में कट किया है, तो इसे भी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। अब प्याज को डालने के बाद ना इसे अच्छे से एक बार भून लेंगे। प्याज हल्की सी गुलाबी होने तक हमें इसे भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं अभी हमें यहाँ पे भूनना है। तो ये देखिए एक से दो मिनट में प्याज हमारी हल्की सी गुलाबी हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ सांभर के लिए अपने चॉइस की कुछ सब्जियाँ, जिसमें मैंने लिए हैं पम्पकिन, बैंगन, मटर मेरी सबसे फेवरेट है तो मैंने यहाँ पे एक कप मटर लिया है और एक गाजर मैंने लिया है। तो ये सारी सब्जियाँ हमारे फ्रिज में पड़ी हुई थी। आप यहाँ पे अपने चॉइस की कोई और भी सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। तो हमारे पास जो फ्रिज में पड़ी थी मैंने वही उन्हीं सब्जियों का यूज़ किया है। आप यहाँ पे चाहें तो पत्ता गोभी या फूल गोभी या ड्रम स्टिक जो होती है वो भी आप ऐड कर सकते हैं, बट हमारे पास अभी नहीं थी तो मैंने इन्हीं सब्जियों से सांभर को बनाया जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। यदि आप पंपकिन की जगह लौकी भी डालना चाहते हैं तो भी आपकी सांभर बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन करके तैयार होते हैं। अब यहाँ तीन से चार मिनट तक सब्जियों को अच्छा से भून लेंगे। तो सब्जियाँ देखिए हमारी हल्की सी भुन चुकी है। तो मैं यहाँ पे दो बड़े साइज़ की देसी टमाटर डाल रही हूँ कट करके।
तो यहाँ पे ना आप देसी टमाटर का यूज़ कीजिएगा सांभर में, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, खट्टापन अच्छा आता है। अब टमाटर डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ ही में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। अब नमक डालने के बाद इन सब्जियों को नमक के साथ बहुत ही बढ़िया से हमें इसे भूनना होता है, क्योंकि सब्जियाँ जितनी अच्छे से भूनती है ना तो सांभर उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। कभी-कभी ना लोग ऊपर से कच्ची सब्जियों को बॉईल करके डाल देते हैं तो वो सांभर खाने में उतनी ज़्यादा स्वादिष्ट नहीं होती है। आप इस तरीके से बना करके देखिएगा, बहुत ही कमाल का फ्लेवर आता है। अब यहाँ पे मैं दो हरी मिर्च को इस तरीके से लंबा चीरा काट करके डाल रही हूँ। तो मिर्च हमें बाद में ही डालना होता है। साथ ही में अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और दो चम्मच भर कर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ सांभर मसाला। तो सांभर मसाला मैंने दो चम्मच एकदम भर भर कर डाला है। जो चम्मच हम लोग खाने में यूज़ करते हैं उसी चम्मच से मैंने यहाँ पे दो चम्मच सांभर मसाले का यूज़ किया है। अब मसालों के साथ सब्जियों को अच्छे से कुक कर लेंगे। तो ये देखिए तीन से चार मिनट तक हमारी सब्जियाँ भून चुकी है और बहुत ही बढ़िया से ये कुक हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी ना कि मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप दाल। तो ये तूर की दाल है, हमारे यहाँ इसे अरहर की दाल बोला जाता है। तो मैंने इसे पंद्रह मिनट पहले ही भिगो करके रख दिया था, तो दाल हमारी अच्छे से भीग चुकी है। तो इसी दाल का हमें यहाँ पे यूज़ करना होता है। अब दाल को डाल करके एक मिनट के लिए मैं यहाँ पे दाल के साथ सब्जियों को भून ले रही हूँ। अब साथ ही में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ तीन ग्लास मैंने यहाँ पे पानी का यूज़ किया ताकि सारी सब्जियाँ और दाल अच्छे से कुक हो सके। और बाकी की जो भी पानी यहाँ पर सांभर में और लगेगी तो मैं यहाँ पे बाद में यूज़ कर लूँगी। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे चार विसल आने तक पकने देते हैं। तो यह देखिए चार विसल्स आ चुके हैं और हमारी ये जो दाल सब्जियाँ जो भी है ना बहुत ही बढ़िया से कुक हो चुके हैं। तो इस तरीके से एक मैशर से इसे मैं मैश कर दे रही हूँ। तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसे मैश नहीं करूँगी क्योंकि मुझे सांभर में ना थोड़ी खड़ी सब्जियाँ ज़्यादा अच्छी लगती है। साथ ही में मैंने यहाँ पे कच्ची नारियल कट करके डाला है और तीन से चार चम्मच मैं यहाँ पे इमली का पल्प डाल रही हूँ और साथ ही में मैं यहाँ पे डालूँगी दो चम्मच गुड़। तो गुड़ आप सांभर में ज़रूर से डालिएगा, इससे जो सांभर का जो टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे बैलेंस होता है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया और साथ ही में डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। तो बस ये देखिए बहुत ही स्वादिष्ट हमारी ये सांभर बन करके तैयार हो चुकी है। तो इसे मैं रखती हूँ साइड पे। अब चलिए मैं सांभर सांभर के लिए बड़े बना लेती हूँ। तो तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो तेल को ना हमें यहाँ पे बहुत ही बढ़िया से गर्म कर लेने के बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए बड़े बनाने के लिए मैंने इस तरीके से चाय की छन्नी ले ली है और इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा दाल वाला जो बैटर है ना, इस तरीके से इसका एक डो उठा करके इस पर रख देंगे और अब इसे अच्छा से थोड़ा सा फैला देंगे और बीच में क्या करेंगे ना कि अपनी उंगलियों से एक इस तरीके से छेद इसमें कर देंगे।
उसके बाद अब इसे जब ऑयल में डालेंगे ना तो ये देखिए बहुत ही आसानी से ये ऑयल में चले जाते हैं, ना टूटते ना बिखरते, बहुत ही बढ़िया से हमारे बड़े बन करके तैयार होते हैं। तो दोबारा से मैंने छन्नी पे तेल लगा दिया है और दाल का बैटर इस तरीके से डालकर बीच में इस तरीके से इसमें हॉल कर देंगे और इसे भी ऑयल में डाल देंगे। तो एक बार में ना मैं आपको बता देती हूँ, ज़्यादा बड़े आप मत डालिएगा क्योंकि तेल का टेम्परेचर ना बहुत ज़्यादा बड़े डालने से थोड़ा सा डाउन हो जाएगा तो फिर बड़े एकदम फ्लफी नहीं बन पाएंगे। तो एक बार में आप चार से पाँच बड़े ही फ्राई कीजिएगा तो बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चार से पाँच बड़े करके जब आप फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया से आपके बड़े बन जाएंगे। और देखिए बहुत ही आसानी से इस तरीके से बड़े बन जाते हैं। पहले हमारे घर में क्या होता था ना कि किसी ग्लास वगैरह से मैं बनाती थी तो उससे ना थोड़ी सी दिक्कत होती थी डालने में, बट इस तरीके से आप चाय की छन्नी से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजिली बन जाती है, ना हाथ जलती है ना कुछ होता, बहुत ही बढ़िया से बड़े बन करके तैयार हो जाते हैं। यदि आपको दही बड़े खाने हो या कांजी बड़े या मेदू बड़े तो आप इस तरीके से बड़े बना करके तैयार कर सकते हैं। और तेल को बढ़िया से हीट करने के बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर बड़े को फ्राई करेंगे। और थोड़ा सा इस तरीके से किसी भी स्पून या स्पैचुला से ऑयल को इस तरीके से स्प्रेड करेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमारे जो बड़े थे ना एकदम साइज में डबल हो गए हैं और बहुत ही बढ़िया से इनका कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे हमारे इतने बड़े बन करके तैयार हो चुके हैं। अब बाकी के बचे हुए बड़े को भी मैं इस तरीके से छन्नी में ऑयल लगा करके डाल देती हूँ। तो बहुत ही इंस्टेंट ये बड़े बना बन जाते हैं और ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, आप इस तरीके से बड़े बना करके कभी भी खा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमारी सारी बड़े बन करके तैयार हो चुके हैं। मात्र एक कप दाल से ना यहाँ पे मैंने आठ लोगों के लिए सांभर बड़े बना करके तैयार किया है और बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बने। ये देखिए जब मैं इसे हाथों से दबा रही हूँ ना तो वापस से ये अपने शेप में फूल जा रही है। आपको देख करके समझ में आ रहा होगा कि कितनी ज़्यादा फ्लफी बनी है। एकदम लाइट हमारी ये बड़े बन करके तैयार हुए। ये देखिए अंदर से भी बहुत ही बढ़िया से ये कुक हो चुकी है। और जब मैं इस तरीके से इसे दबा करके छोड़ रही हूँ ना तो ये वापस से फुल करके अपने शेप में आ जा रही है। तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि हमारे बड़े कितने परफेक्ट बन करके तैयार हुए हैं। तो चलिए हमारी बड़े भी तैयार है और इधर हमारी सांभर भी बन करके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा यमी हमारी ये सांभर बन करके तैयार हुई है। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो एक बार आप भी इस रेसिपी को बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वैसे भी सांभर में फाइबर, प्रोटीन, एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। या डाइजेशन सिस्टम में सुधार करता है और वज़न कम करने में भी हेल्प करता है। तो इस तरीके से आप सप्ताह में कम से कम एक से दो बार तो सांभर बना करके ज़रूर से ही खाइए और लोगों को भी खिलाइए, बहुत ही ज़्यादा यमी बनती है।
तो कभी सांभर वड़े या कभी इडली सांभर आप बना सकते हैं। तो सांभर की ये रेसिपी जो है बहुत ही गजब की, आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और यदि आज की हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। और हाँ, यदि ना भी अच्छी लगी हो तो डिसलाइक भी कर दीजिएगा, मगर कर ज़रूर दीजिएगा। और अभी तक चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। यहाँ पे मैंने मेदू वड़े की जो भी टिप्स और ट्रिक बताई है उसे फॉलो करते हुए यदि आप बनाएंगे ना तो एक ही बार में आपके सांभर वड़े एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होंगे। और जिसे भी आप इसे एक बार खिलाएंगे तो आ-, आपकी तारीफ़ किए बिना रह ही नहीं पाएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और यदि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.
Start.